अपने दोस्तों के लिए कुछ लड्डू बनाकर ले जाती हूँ। क्या हुआ भीम, परेशान दिख रहे हो? क्या सोच रहे हो?
छुटकी, आजकल संपूर्ण विश्व में जो कोरोना नामक बीमारी फैल रही है, उससे अपने गांव वालों को बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, बस यही सोच रहा था।
कोरोना? भला ये क्या है और हमें इससे क्यों बचना है? क्या ये हमें कुछ नुकसान पहुंचाने वाला है?
आओ छुटकी, हम अपने दोस्तों के पास चलते हैं। रास्ते में मैं इसके बारे में तुम्हें बताता चलूँगा और मेरे दिमाग में जो आइडिया आया है उसके बारे में भी तुम्हें बताता हूँ। अरे ये क्या, बारिश होने लगी। छाता नहीं है तो इन पत्तों से ही काम चलाते हैं। चलो छुटकी, पहले राजू के पास चलें। देखो राजू और छुटकी, इस मैगजीन में दुनिया भर की खबरें आती हैं। कोविड नाइन्टीन या यूँ कहें कि कोरोना ने पूरी दुनिया भर में आतंक मचाया हुआ है। चाइना, इटली, जर्मनी, यूएसए और बाकी कई जगहों पर यह तेजी से फैलता जा रहा है।
भीम, तो क्या यह कोरोना हमारे भारत देश तक भी पहुंच जाएगा?
भीम भीम भीम। क्या हुआ जग्गू, तुम इतने परेशान क्यों दिख रहे हो? भीम, मैंने एक बहुत बुरा सपना देखा है। जग्गू, तुमने सपने में आखिर ऐसा क्या देख लिया जो तुम इतने परेशान दिख रहे हो? मैंने देखा कि हमारे गांव ढोलकपुर पर वायरस अटैक हुआ है। वायरस पूरे गांव में फैलते जा रहे हैं। सब लोग डर के मारे इधर-उधर भाग रहे हैं और फिर वायरस ने छुटकी पर अटैक कर दिया।
अरे, ये तो बहुत डरावना सपना है।
और फिर क्या हुआ जग्गू? फिर मेरी नींद टूट गई और मैं आगे का सपना नहीं देख पाया। हम्म, उसके बाद अगर सपना देख पाते तो मैं बताता हूँ कि क्या होता। हम उस वायरस का डट कर सामना करते, उसकी ईंट से ईंट बजा देते। वायरस भी सोचता कि गलत जगह आ फंसा और इस तरह हम उसे धूल चटा देते। <laughs> अरे वाह भीम, तुम ऐसा जरूर कर सकते हो। पर मुझे ऐसा सपना क्यों आया? जग्गू, जरूर तुम आजकल टीवी और न्यूज़पेपर में कोरोना वायरस से जुड़ी खबरें देख रहे होगे, इसीलिए ये सब तुमने सपने में देखा। अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखें तो सपने में ही नहीं बल्कि हकीकत में भी उस वायरस को हरा सकते हैं।
वो कौन सी बातें हैं भीम?
इस सब की जानकारी केवल हम सबको ही नहीं, पूरे ढोलकपुर को होनी चाहिए। इसीलिए हमें चलकर महाराज से बात करनी चाहिए और हम क्या कर सकते हैं इसकी योजना बनानी चाहिए। कालिया को भी साथ ले लेना चाहिए, पर उसे समझाना आसान नहीं होगा।
मैं अभी ढोलू भोलू से कह देता हूँ, वो कालिया को बुलाकर ले आएंगे।
इतना शोर कौन मचा रहा है? ढोलू भोलू, बंद करो ये सब। क्या तुम्हें नहीं पता कि मैं सो रहा था? फिर इतना शोर क्यों?
आपको नींद से जगाने के लिए ही तो हम शोर मचा रहे हैं। आपको भीम ने बुलाया है, कुछ बहुत जरूरी बात है। लो, कालिया और ढोलू भोलू आ गए।
क्या हुआ भीम? मुझे नींद से जगाकर इतनी जल्दी क्यों बुलाया?
कालिया, विश्व भर में कोरोना नामक बीमारी फैल रही है। इस बारे में बात करने के लिए हमें महाराज से मिलने जाना है।
ये कोरोना वोरोना मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। देखो मैं कितना शक्तिशाली हूँ।
हम्म, अरे अब इसे कैसे समझाएं? देखो कालिया, ऐसा नहीं है कि अगर तुम बहुत शक्तिशाली हो तो कोरोना से तुम्हें कोई खतरा ही नहीं। शक्ति तो मैं भी दिखा सकता हूँ, पर अभी ताकत से ज्यादा समझदारी दिखाने की जरूरत है।
ओ, ऐसा क्या?
बिल्कुल, भीम ने हमें बताया है कि अगर हम कुछ नियमों का पालन करें तो कोरोना से हमें कोई डर नहीं।
सही कहा छुटकी। तो कालिया, ढोलकपुर को कोरोना के प्रभाव से बचाने के लिए जो हम करने जा रहे हैं, क्या उसके लिए तुम तैयार हो?
Yes, I am ready. योहो!
चलो अब हम सब महाराज के पास चलते हैं।